नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे नंबर वन रफ्तार स्टडी चैनल। और आपसे बात करने वाले हैं हम इस वीडियो में UP POLYTECHNIC 2020 के काउंसलिंग के बारे में। जी हाँ दोस्तों, UP POLYTECHNIC 2020 के काउंसलिंग के बारे में। तो दोस्तों, इससे पहले भी हमने इन टॉपिकों पर वीडियो बनाया है, तो आप जो है उन वीडियो को भी देख सकते हैं। और बहुत सारे बच्चों के कमेंट आ रहे थे कि सर कौन-कौन सा कॉलेज मिल सकता है, कॉलेज में जो है वो कितने सीट हैं, किस कॉलेज में कितने सीट हैं, क्या हमारा उन सीटों में होगा। तो दोस्तों, इसके लिए इस वीडियो को आप पूरा देखिए, स्किप ना करिएगा। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और हमारे वीडियो को लाइक करें तथा शेयर करें। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो जैसा कि आप जानते हैं कि official website jeecup dot nic dot in पर जाने के बाद ही हम जो है वो सभी जानकारियाँ देख सकते हैं। तो दोस्तों आप देखिए, ये ऑफिशियल वेबसाइट है jeecup dot nic dot in, हमने इस पर क्लिक किया और ये ऑफिशियल वेबसाइट आ गई। अब इस पर क्लिक करते हैं दोस्तों। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे ये इस, कुछ इस प्रकार का खुलेगा। इसमें सभी प्रकार के आपको जो है करंट इवेंट्स दिए रहते हैं, इसका जो है करंट अपडेट सब मिलता रहेगा दोस्तों। ये देखिए अभी जो जो है लेफ्ट साइड लिंक, मतलब जो लिंक इसका देखिए जो रिजल्ट है, रिजल्ट भी सभी दिया हुआ है। तो हम यहाँ पर जो है देखते हैं कि अगर हमें फ़ीस स्ट्रक्चर देखना है तो हम फ़ीस स्ट्रक्चर पर क्लिक करेंगे और ये डाउनलोड हो जाएगा दोस्तों। ये देखिए डाउनलोड हो लगा हुआ है, हो रहा है, बस तुरंत ये हो गया डाउनलोड। अब हमें करना क्या है, देखिए इस प्रकार से इसमें कुछ फीस का स्ट्रक्चर दिया है। जैसे डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग जो है उसके लिए दिया हुआ है तीस हज़ार एक सौ पचास रुपये, डी फार्मा जो है उसके लिए दिया हुआ है पैंतालीस हज़ार रुपये, उसके बाद डी आर की जो है उसके लिए दिया हुआ है तीस हज़ार दो सौ पचास रुपये, D H M C T इसके लिए दिया है इकतीस हज़ार तीन सौ रुपये, उसके बाद दो एवं एक वर्षीय सभी पाठ्यक्रमों का शुल्क डी फार्मा के अतिरिक्त जो है वो दिया हुआ है बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये, समस्त पाठ्यक्रमों है जो है वो दिया हुआ है उन्नीस हज़ार रुपये। ये जो है मानक है दो हज़ार बीस इक्कीस का। तो दोस्तों अब चलते हैं हम बैक और फिर देखते हैं दूसरा कुछ। दूसरा में क्या है सर दोस्तों, इसमें है कि institute wise available seats for counselling 2020। जी हाँ दोस्तों, इस पर हम क्लिक करेंगे, ये भी डाउनलोड लग जाएगा और ये देखिए डाउनलोड हो रहा है, बस कुछ ही सेकंड में ये आपको सामने ओपन होगा। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। और जैसा ये खुलता है हम आपको जो है इसके बारे में जानकारी देंगे। तो दोस्तों बहुत जल्दी खुल रहा है, आप दो सेकंड इंतज़ार कर लीजिए दोस्तों। ये देखिए इसमें बहुत सारे आपको रिजल्ट मिलते रहेंगे। आप जो है इस पर जाएंगे तो आप देखिए यहाँ जो है कोर्सेज ऑफर 2020 कोर्सेज, मतलब हमें कौन सा कोर्सेज, इस कोर्सेज के बारे में जानकारी मिल जाएगी। हेल्प सेंटर जो है इसमें देखिए हेल्प सेंटर पर जाएंगे आपको हेल्प सेंटर के बारे में जानकारी मिल जाएगी। तो इस प्रकार से दोस्तों आप इसमें जाएंगे तो मतलब इसमें आपको बहुत सारे सवालों के जो है जवाब मिल सकते हैं। आप हेल्प सेंटर का जो है जाएंगे, क्लिक करेंगे, उसमें आपको जो है बहुत सारी सहायताएं मिलेंगी और नंबर दिया होगा हेल्प के लिए, आप उस नंबर पर क्लिक करेंगे, आपको जो भी समस्याएं हैं आप उनसे पूछ सकते हैं और आपको सभी डाउट क्लियर करेंगे। हाँ दोस्तों, ये देखिए जैसा कि हमने कहा ये वीडियो आप, ये लिंक आपके सामने खुल ओपन हो गया है और ये रहा स्क्रीन पे। तो हम देखते हैं कि यहाँ देखिए हमें जैसा कि सभी इस प्रकार से कॉलेज का विवरण है। तो देखिए ये जनता पॉलिटेक्निक जो कॉलेज है, इस कॉलेज का देखिए ग्यारह सोलह जो है वो कोड है और इसमें जो है इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग्स में जो है 107 सीट है। और इसी तरीके से देखिए जो भी जितने भी दिए हुए हैं कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग देखिए 518 सीट है इसमें। तो इसी प्रकार से दिया होता है। कॉलेज का कोड हो गया, कौन से ट्रेड पर जो है कितना जो है वो सीट है वो भी दे दिया। इस प्रकार से दोस्तों सभी आपको मिल जाएंगे। तो देखिए अगर आपको किसी भी कॉलेज का नाम सर्च करना है, जैसे कि कोई भी कॉलेज हो गया, देखिए इसमें टोटल 245 पेज हैं। अगर आपको पता है कि कोई कॉलेज का नाम, कोई आपको कॉलेज अच्छा लग रहा है तो आप जो है उस कॉलेज का नाम बस इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस सर्च करेंगे, आप उस कॉलेज का अगर कॉलेज होगा वो तो जो है वो आपको इसमें आ जाएगा। जैसे देखिए संजय गांधी इसमें दिया हुआ है गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक, तो हम यहाँ अगर संजय लिखेंगे, देखिए सर्च में हम जाएंगे, जैसे देखिए हम सर्च में गए, उसके बाद हम यहाँ संजय लिखेंगे तो देखिए ये देखिए संजय गांधी आ गया। तो अब संजय गांधी यहाँ आ रहा है संजय, हम अभी केवल देख लीजिए इतना ही लिखे हैं तो हम संजय पूरा कर दे रहे हैं। अब संजय कर दिए तो देखिएगा मतलब सर्च करेंगे आप तो इसमें सभी दे देगा, सर्च का ऑप्शन भी दिया हुआ है। इस प्रकार से दोस्तों आप इसको जो है वो आसानी से कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको जो है वो समझ में आ गई होगी। समझ में आ गया हो दोस्तों तो आप हमारे वीडियो को जो है वो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।